इछले सार पुल्वामा में हुए आतंकी हमले में शहीद हुए जवानों की यात में करनाल के समीप बस्ताड़ा आरपी आयाईटी होस्पिटल में रक्तदान शीविर का आयोजन किया गया इस मोके पर पुल्वामा हमले में मारे गए जवानों के परिवारों को सम्मानित भी क जिसमें इस जीले में जो शहीद हुए हैं उनके परिवारों को बुलाकर सम्मान देने के साथ 6 महीने के लिए फ्री चिकित्सा मुहिया करवाने का संकल्प लिया गया है यह रक्तदान शीविर कृष्णा एंबुलेंस सर्विसेज एवं आर्पी आई आई टी के सहयोग से लगाया गया है जिसमें सूपरसी डोक्टर द्वारा अपनी सेवाय दी गई इस रक्तदान शीविर में सो से भी जादा यूनिट रक्तदान रक्तदाताओं द्वारा किया गया है इस मौके पर रक्तदाताओं को सुमृती चिंदे कर एवं प्रशंसा पत्र दे कर समानित भी किया गया यहां हम आपको बता दे कि रक्तदान एक महांदान है जिसे करने से किसी जरूरतमंद व्यक्ति की जान बचाई जा सकती है यह किसी भी फैक्टरी या कार खाने में ही बनाया जा सकता सिर्फ व्यक्ति के शरीर से ही इसको प्राप्त किया जा सकता है इसलिए जादा से जादा रक्तदान कर जरूत मंदों की सहायता करनी चाहिए रक्तनालियों में नहीं नाडियों में बहना चाहिए यही संदेश देने के लिए इस रक्तदान श्रीविर का आयोजन किया गया है देखे एक विशेश रिपोर्ट उनके जितने भी लोगों ने याँ पे बलड डोनेट किया है उनको हमने सुमिधा दी है कि उनके गर में जो भी बेटी पैदा होती है उनके अपर कोई डॉक्टरी चार्ज नहीं लगेगा और इसके साथ की साथ लगबग सो यूनिट से जादा अब तक जो है बलड कोलेक्शन हो चुकी है और गाउं में लोगों ने बहुत हम उको सयोग दिया है और लोगों ने बढ़ चल कर इस कैम्प की इस मुहीम का हिस्साल बने है इस मोके पर मुक्रियूप से भी हमारे सर्पन साब थे वो निकल गये हैं परस्ताड़ा के सर्पर मास्टर सेवा सेग और तमाम जो हमारे यहां के परशासर और यहां के जितने मी लोगों ने कैम्प के हैं उनका दिल्की गराहिएं से दन्यवर्द करते हैं इस में अब हमारा यही कहना है कि यह मुहीम चाहतर होस्किटल को और करनी ही चाहिए कैसे ब्लड टोनेशन के और लगते रहने हैं। करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें। घंदेवाद।